सभी का आपके अपने YouTube channel win academy पर मैं विवेक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, रीजनिंग में हम ब्लड BLOOD RELATION की ओर बढ़ रहे थे और आज मैं फिर से आपको कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेके आया हूं। उसके बाद एक आध क्लास और आएगी, फिर हम अगले चैप्टर्स की ओर कूच करेंगे। ठीक है, आइए आ, अपने चैप्टर्स को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपसे एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आपको BLOOD RELATION नहीं आता है तो आप जाकर के प्लेलिस्ट में विवेक सर रीजनिंग के नाम से आपकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे आप BLOOD RELATION के टॉपिक्स को आप फिर से देखना शुरू कीजिए। मेरे को उम्मीद है, मुझे ऐसा लगता है कि आप उन वीडियोस को देख करके बहुत अच्छे से BLOOD RELATION जैसे टॉपिक को आप सीख सकते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी दिक्कत होती है। ठीक है, मतलब कैसे सॉल्व करना है, क्या होना है, और यहाँ से एक सवाल दो सवाल तो एनी how रहना ही है किसी न किसी एग्जाम में। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला सवाल है दोस्तों, बोलता है कि अन्नू ने सीमा का परिचय उसकी मां के पिता के इकलौते बेटे की बेटी के रूप में कराया। अन्नू सीमा से किस प्रकार संबंधित है? मतलब अन्नू का संबंध बताना है सीमा के साथ, मतलब सीमा अन्नू को क्या बोलेगी। मैंने आपको बताया था दोस्तों कि लास्ट में आपको का या से जिसके साथ लगेगा रिलेशन उसी से फाइंड आउट करना है, ना कि क्योंकि उल्टा भी देता है आपको, अन्नू का सीमा से, सीमा का अन्नू से, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ध्यान क्या रखना है, अंतिम में जहां पे का या से लगा रहेगा वहां से हमको क्या चूज करना है, क्वेश्चन को फ्रेम करना है। चलिए देखते हैं इसमें कैसे सॉल्व कर सकते हैं हम इसे। बोलता है अन्नू है, अन्नू नाम की एक लड़की है, इसने सीमा का परिचय उसकी मां, उसकी मां मतलब अन्नू की मां, अन्नू बोलती है सीमा को उसकी मां के पिता, मान लेते हैं ये हमारी कौन है अपनी, ये अन्नू है, ठीक है, हमारी कहीं सीमा भी होगी। अन्नू बोलती है उसकी मां, ये हो गई उसकी मां के पिता, मां के फादर, ठीक है, मतलब अन्नू के नाना जी के पिता के इकलौते बेटे, अब ध्यान दीजिएगा इकलौते बेटे, इकलौते बेटे मतलब इसका ओनली सन, तो एक तो खुद हो गई अन्नू की मम्मी और एक कौन हो जाएंगे अन-, इसके अन्नू के मामा जी, मम्मी का भाई मामा जी, क्योंकि इकलौता पुत्र है ये, ठीक है, इकलौते बेटे की बात कर रहा है, ठीक, इकलौते बेटे की बेटी, इन बेटे की कौन है वो, वो बेटी है, ठीक, उनकी क्या है ये, बेटी है, बेटी के रूप में कराते हैं। अन्नू ने सीमा, मतलब ये लड़की कौन है दोस्तों, तो यही है हमारी सीमा जी हैं, ठीक है। अन्नू ने सीमा का परिचय उसकी मां के, उसकी मां के पिता के इकलौते बेटे की बेटी के रूप में कराया। अन्नू सीमा से, अब ध्यान क्या देना है, जिसके साथ का या से लगे रहेगा उससे संबंध निकालना है। सीमा से, तो सीमा अन्नू को क्या बोलेगी, सीमा अन्नू को क्या बोलेगी, ये रिलेशन निकालना है, ना कि अन्नू सीमा को क्या बोलेगी, ठीक है। तो सीमा अन्नू को क्या बोलेगी, चाची बोल सकती है क्या, चाची संभव ही नहीं, क्योंकि सामने सामने रिश्ता है इनका, चाची होगा नहीं, मामी होगा नहीं, भांजी होगा नहीं, मतलब बहन आपका आंसर क्या है, आपका बहन आंसर एक्यूरेट है, एग्जैक्टली सही है, ठीक, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला है फोटोग्राफ वाला सवाल है। देखिए यह फोटोग्राफ मेरे दादा के पुत्र के पोते के पिता का है। फोटोग्राफ में व्यक्ति कौन है? घुमा दिया सवाल को, फिर से पढ़ते हैं। यह फोटोग्राफ मेरे दादा के पुत्र के, सबसे पहले मैं अपने आप को इमेजिन कर लेता हूं, मैं कहां हूं, मान लेता हूं कि ये मैं हूं, ठीक है, ये मैं स्वयं हूं, स्वयं मैं, मतलब मैं आप विवेक सर, ठीक है, स्वयं मैं हो गया। तो मेरे दादा के पुत्र, सबसे पहले मैं अपने दादा के पास जाता हूं, दादा के पास जाने के लिए ऊपर सीढ़ी चढ़ूंगा, ये हो गए मेरे पिताजी, और इनके पिताजी कौन हो गए? मेरे दादाजी। तो ये कौन हो गए? मेरे दादाजी। दादा के पुत्र, दादा के पुत्र, पुत्र, पुत्र के पोता। अब इनका पोता कौन होगा भाई? इनका बेटा ये मैं, मेरा बेटा इनका पोता लगेगा। मेरे पिता के पिता मेरे दादा, दादा का पुत्र मेरे पिता, उनका पोता, उनका पोता मतलब मेरा बेटा, ठीक है, उनके पोते के पिता का है, मतलब ये फोटो का, फोटो वाला व्यक्ति कौन है? ये स्वयं तो मैं हुआ ना भाई, ये फोटो वाला व्यक्ति है। फिर से समझते हैं, यह फोटोग्राफ मेरे दादा, अगर मैं अपने आप को स्वयं मान लेता हूं, मेरे दादा कौन हुए? मेरे पिता के पिता मेरे दादा हुए, दादा के पुत्र, दादा के पुत्र हुए ये, इनके पोता। अब ये मेरे पिता हैं और मेरे पिता का पोता कौन होगा? जो मेरा बेटा होगा, मेरे फादर का ग्रैंडसन कौन होगा? पोता कौन होगा? ये होगा। क्यों? क्योंकि ये मेरा पुत्र है। अब इस पोते का पिता है, मतलब इस इनके पोते का पिता कौन है? ये फोटो वाला व्यक्ति है। और फोटो वाला व्यक्ति तो स्वयं मैं हूं ना भाई, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? फोटोग्राफ में कौन व्यक्ति है? मेरा पुत्र नहीं है, मेरे पिता नहीं है, मेरे दादा नहीं है, स्वयं मैं हूं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? स्वयं मैं। ठीक, अच्छा सवाल था, बढ़िया क्वेश्चन था। चलिए आगे देखते हैं, थर्ड क्वेश्चन जो है आपका आज का। एक फोटो की ओर संकेत करते हुए अरुण ने कहा, वह मेरे बेटे की पत्नी की बेटी की मां है। बड़ा लंबा रिलेशन है। अरुण का उस महिला से क्या रिश्ता है? चाचा, मामा, ससुर, भाई। फिर से एक फोटो की ओर संकेत करते हुए अरुण ने कहा, अरुण बोल रहा है, अब अरुण को आपको बीच में रखना है, ठीक है। किसने कहा? अरुण ने कहा। वह मेरे बेटे, मतलब कहीं ना कहीं भाई साहब होंगे हमारे अरुण, अरुण का पुत्र होगा, ठीक है, अरुण का अब पुत्र है तो अरुण के लिए नीचे, अब अरुण के पापा की बात करता तो ऊपर जाते, जनरेशन समझ रहे हैं, ऊपर हम बड़े मतलब हमसे ऊपर, छोटे हम, हम हमारी जनरेशन हमसे छोटे नीचे। अरुण ने कहा वह मेरे बेटे की पत्नी, वह मेरे बेटे और पत्नी के लिए मैंने आपको जिगजैग वाला सिखाया है, ये आपकी जिगजैग लाइन हो गई, मेरे बेटे की पत्नी हो गई भाई, मेरे बेटे की पत्नी की बेटी, पत्नी की बेटी, ठीक है भाई, मतलब अरुण के बेटे की बेटी हो गई ये, की मां है, ये हो गई, मतलब बेटी की मां तो स्वयं ये हो गई, ठीक है। एक फोटो मतलब फोटो वाली महिला कौन है? वो अरुण के बेटे की बीवी है, ठीक है। फिर से समझते हैं, एक फोटो की ओर संकेत करते हुए अरुण बोलता है वह मेरे बेटे की पत्नी की बेटी की मां है।
अरुण का उस महिला से, महिला से मतलब उस फोटो वाली महिला से, से लग गया मतलब लास्ट का से निकालना है, लास्ट में आपको का या से खोजना है, ठीक है, लास्ट में का या से खोजना है। महिला से क्या रिश्ता है, तो महिला से, महिला ये स्वयं हो गई, ये फोटो वाली महिला हुई ना भाई। अब इन महिला से किसका पूछा है, अरुण का पूछा है। इस महिला से अरुण का रिश्ता निकालना है, मतलब महिला जो होगी वो अरुण को क्या बोलेगी, तो क्या लगेंगे उनके, फादर इन लॉ लगेंगे, ससुर साहब लगेंगे, चाचा तो हो ही नहीं सकता है, मामा तो हो ही नहीं सकता है, भाई तो हो ही नहीं सकता है, मतलब ऑप्शन नंबर सी ससुर आपका एक्यूरेट आंसर है। ठीक, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अभी भी समझ नहीं आया तो आप प्रीवियस वीडियोस में जा करके आप जो हमारे तीन लेक्चर्स पहले से ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं वहां भी आप देख सकते हैं। मिलेंगे बहुत जल्द अगले वीडियो में, धन्यवाद।